प्रभातकबर.com विश्वास्वही रवतार नहीं सावन का महीना देवादी देव महादेव की उपासना को समर्पित है अब सावन समाप्ती की और बढ़ रहा है आज मतलब 9 अगस्त को सावन का तीसरा सुम्बार है सावन के सुम्बार महीने में भगवान शिप की पूजा का विशेश महत्व है भगवान शिप की पूजा सुब मूरत में करने का विधान है माना जाता है कि सावन सुम्बार की पूजा राहुकाल में नहीं करनी चाहिए सावन के तीसरे सोंबार को राहुकाल का समय सुबा 7.26 मिनट से सुबा 9.30 मिनट तक है इस दिन अभिजीत मुहरत सुबा 11.69 मिनट से दोपार 12.30 मिनट तक है सावन के सोंबार को भगवान शिप की विसेश पूजा करने का मात्व है पौरानिक कताओं में जिक्र है कि सावन का महीना भगवान शिप को प्रिये है अभी चातुर मास है चातुर मास में भगवान विश्नु का सैनकाल आरम होता है इस दोरान प्रिथवी लोग की सारी जिम्मेदारी भगवान शिप के पास रहती है सावन का महिना चातुर मास का पहला महिना है मानता है कि सावन में भगवान सीब माता पारवती के साथ प्रिथवी का ब्रह्मन करते हैं भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं अगर सावन महिने की बात करें तो पहला सुमबार 26 जुलाई को था इसके बाद सावन का दूसरा सुमबार दो अगस्त को था 9 अगस्त को सावन का तीसरा सुमबार है सावन का आखरी और चौता सुमबार 16 अगस्त को है सावन का महिना 22 अगस्त को समाप्त हो जाएगा इस अपडेट में इतना ही बने रहिए हमारे साथ